हेलो एवरिवान वेल्कम बैक टो मैं चैनल गाइस में एक और न्यू रीडिंग के साथ आ गई हूं कैसे हैं आप सब आप सब आप सभी अच्छे हैं खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं तो अभी जो रीडिंग करने वाली हूं मैं आप सभी लोगों क हैं तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो सकता है ना हो तो प्लीज कीप अउपन माइंड और रीडिंग टाइमलेस भी है तो जब भी आप यहां तक पहुंचें आप देख सकते हैं अगर यह कोशन आपके माइंड में है तो इसेड ह Keem करने माइंड काओं तो काओं मुंचे लेएं तो दो का करने माइं मैंड और देख ऐख व्या है मैं और आपके बुश्ण यह में दू नी छाला काओं माइंड ऊचिए दंडा स्ट तो काओं मेरेसे खेंड्यूचें बार्य देख कर्णमारसए मुझे यहाँ पर आर्थ एनर्जी बहुत स्ट्रॉज दिख रही है टारिस व्रिगो एं काप्रिकॉर्न जिसमें काप्रिकॉर्ण बहुत स्ट्रॉंग है इसके बाद मुझे जो एनर्जी दिख रही है स्ट्रॉंग वह है आपके लिए air energy Gemini Libri Aquarius and then water energy Cancer Scorpion Pisces Fire energy भी है यहाँ पर ठीक है Yes, तो क्या यह person आपको miss करते हैं देखो Miss तो करते हैं लेकिन आप से थोड़े नराज हैं यह person Miss तो करते हैं हलांकि message करने के बारे में भी सोच रहे हैं लेकिन कुछ devil energy इनके आसपास है लाइक नराजगी, disappointment या फिर आपको लेकर थोड़े से मतलब नराजगी दिख रही है मुझे तो अगर मैं overall बता हूँ और इनको लगता है कि आप ना मतलब ठीक से work नहीं करते हो थोड़ा सा financial crisis भी face कर रहे हैं मतलब इनके work में मैं कुछ ठीक से balance देखनी पा रही हूं और इसी के साथ आपके साथ जो अभी understanding है वो ठीक से बैठ नहीं रही है ठीक है understanding नहीं बैठ रहे है compatibility तो है तब यह शादी के लिए सोच रहे हैं लेकिन अभी मतलब थोड़े नराज ही चल रहे हैं आप से मतलब थोड़े नराजगी है या कुछ बताया होगा कि आप किस तरीके से मतलब ब्येव करते हो तो आपका आपकी कौन सी बात पसंद नही तो है या थोड़ा सा मतलब बेचैन से हो रहे हैं समझ नहीं आ रहे है कुछ इस तरह से अगर आप इस कार्ड से कुछ वाइब गए तो आपको फील आ रही होगी कि या माइंडसेट बनाया हूआ आपके पार्टनर ने अभी थोड़ा सा गुसा से हैं नराज से हैं कुछ इ यह चाहते हैं आपको कि मैसेज कर दें आपसे बात कर लें ठीक है इस पार्टनर शिप में मतलब अपना पूरा एफर्ट्स डालें क्योंकि आप इसकी कई न कई विश तो हो या आपको अपने विश समझते हैं आपके पास आ रहे हैं ठीक है एक डिसिजन लेंगे बहुत ज इसोचते हैं नहीं मेरे परसंदिन ऐसे किया था तो मुझे तो भात नहीं करने फर यह वाला मतलब वर्ट्स इनके माइंड में आ जाते हैं और फिर यह अपने आपको रोकते हैं कॉन्टेक्ट नहीं करते पिर आप से और जब जब ही आपको मिस करते हैं तो चाहते हैं कि MESSAGE करें लेकिन फिर यहीं सब बाथे माइंड में आ चाती है तो खुद को रोकते हैं ठाक है तो मिस्तो करते हैं लेकिन प्रॉब्लम है कि अभी ठीक से चल नहीं रहा है सब कुछ आपकी कनेक्शन में तो इस वज़े से खुद को रोक रहे हैं लेकिन आंसर हंड़ड परसंट येस है लेकिन मैं 50-51 इसलिए बोला क्योंकि जब नराज़गी में मिस कर रहे हैं तो फिर वही है ना कॉंटैक्ट नहीं करेंगे ना भी आपको देखते हैं इंजल क्या अंसर बताएंगे रोमेंस कि कम ही आपके कनेक्शन में तेक एक्शन एक्शन लेने की कोशिच तो करते हैं अपने जैसे बताया के रोक रहे हैं अपने आपको and compromise कर रहे हैं इस time इस connection में ये भी खुल के सामने नहीं आ पाते हैं खुल के अपनी बाते नहीं बता पाते हैं ये क्या सोचते हैं ठीक है बट ये इस connection को manifest ही कर रहे हैं इसके improve होने की ठीक है और ये situation improve हो भी जाएगी this situation will improve यानि कि हमेशा ऐसे ही नहीं रहोगे आप दोनों no need to worry कोई tension लेने वाली बात नहीं है अगर अभी थोड़ी नराजगी बगएरा चल ही रही है तो ये भी बहुत महनत कर रहे हैं इस connection को improve करने के लिए और divine कह रहे हैं ये situation improve हो जाएगी no need to worry and थोड़ा सा वास compromise करें अभी थोड़ा सा compromise करके चले हो सकता है कि ये जो compromise है ये आगे चलकर काफी fruitful result देखा आपको क्योंकि देखो भुला तो रहे नहीं है आपको ना ये partner आपको याद भी कर रहे हैं बट थोड़े से नराजगी भी चल रही है तो पैसे में कोई कुछ नहीं कर सकता तो थोड़ा सा आपको patience और compromise करके चलना पड़ सकता है बट याद ही कर रहे हैं अभी भी आप इसके माइंड में तो आते हो थोड़े से answers यहां से भी देखो ओश don't worry तो जो cards हमारे सामने आगए हम उनको ले लेते हैं बाकियों को हम वापस ले लेते हैं क्योंकि यह बहुत सारे हैं इनको पढ़ने में मुझे आदा घंटा लग जाएगा कम से कम बहुत देखो ना कितने सारे cards है तो जो हमारे सामने आगे वो हमने ले लिए वाव, heart का card है love, deep, affection and caring तो प्यार तो है आप तोनों के बीच में बिल्कुल है, प्यार है तब ही तो याद आती है hills, obstacles to overcome obstacles तो देखो खतम हो जाने हैं तब ही divine ने बोला no need to worry eye, psychic ability trust your intuition इस ताइम आप अपने intuition को follow कीजिये, इस connection से regarding जो भी आपको पूछना है, just follow your intuition, spiritual development, enlightenment, awareness and understanding यही चीज आपको feel करनी है, जब आप अपने intuition follow कर रहे हो spiritual development, enlightenment awareness and understanding इस connection में better understanding होना चाहिए, तो यह तब ही होता है जब आप अपने intuition को follow करते हो, intuition work तब करते हैं, जब आपकी जिंदगी balanced होती है, keep your life in balance, तभी intuition guide कर पाईगी, अच्छे से, चीक है तो keep your life in balance okay guys थोड़ा सा इनके business में थोड़ा सा problem है, अभी चीक है, but don't worry angel आपके person के साथ है, spiritual guidance, protection from harm because kuchh harmful situation इनके business में आ रही है, that is why an emotionally secure loving family is important to you, देखो आप भी इसके लिए एक family हो, और आप बहुत important to us के लिए someone is extremely stubborn and unwilling to change हो सकता है, क्योंकि devil energy है एकदम से नहीं जाएगी, बर तीरे तीरे जाएगी जहाँ पर devil है तो वहाँ हमारे पास angel भी है, so don't worry distance friend is thinking हो सकता है, यह कुछ लोगों के लिए हो सकता है, जो आप जिसके लिए पूछ रहे हो या आपके distance lover या friend है temporary problems है guys, जल्दी resolve हो जाएगी, don't worry आपके साथ अगर कुछ family matter चल रहा है, तो आप उनको solve करो इस separation mode में because आपको भी financial pinch कुछ मिल रहा है कही ना कही से increase your effort if you want to achieve your goals तो दोनों को efforts increase करने पड़ेंगे तभी अपने goal achieve कर पाऊगे जैसे goal achieve होंगे वैसे connection भी improve होता जाएगा जाए आपकी शादी होई है या नहीं होई है doesn't matter प्यार तो है connection में आप दोनों की life में a personal issue to reach a resolution yes देखो बिलकुल आप लोगों को आपकी personal issues जो आप दोनों face करते हो अपनी जिंदगी में solve हो जाने है so don't worry okay और देख लेते हैं क्या आपके लिए है एक तो ये wait a second guys मैं दूबारे shuffle करोंगे hmm थोड़ी अप्रोच आपको लगानी पड़ेगी ये परसन बहुत stubborn है थोड़ा सा आप भी अच्छे से manifest करो क्योंकि देखो आपका hard work तो pay हो रहा है इस connection में आपके victory है don't worry ये परसन अभी भी याद करते हैं आपके कुछ ना कुछ टेस्स चली रहें प्रोसेस पर धियान दोगे उतना जल्दी जल्दी आपके लाइफ में changes आजाएंगे आपको भी पता है कि आपके पार्टनर स्टबन है वह जल्दी से चीजों को समझते नहीं है जैसे आप बहुत जल्दी accept कर लेते हो हर एक चीज को आपके person के लिए यह इतना possible नहीं है तो ऐसे में आपको थोड़ा patience रखकर चलना पड़ सकता है और angel से मदद भी मांगनी पड़ सकती है तो बिल्कुल करें और अपने थोड़ा finance पर अपने finance पर धियान दें यह बहुत important है आपके लिए लेकिन हाँ answer yes है no नहीं है यह person miss करते हैं आपको this is your reading I hope कि आपके साथ resonate हो यह आपको पसंद आई हो अभी के लिए बस इतना है guys bye take care